राजस्थान में राष्ट्रीय जनता पार्टी के प्रदेशाध्यक्ष और आमेर विधायक नवीन पिलानिया मंगलवार को राष्ट्रीय जनता पार्टी को छोड़कर बहुजन समाज पार्टी में शामिल हो गए। बहुजन समाज पार्टी में शामिल होने के बाद नवीन पिलानिया ने कहा कि वे आमेर से ही चुनाव लड़ेंगे और 15 नवंबर को बहुजन समाज पार्टी उम्मीदवार के रूप में अपना नामांकन दाखिल करेंगे। बहुजन समाज पार्टी के प्रदेश प्रभारी मुनकाद अली ने पिलानिया के पार्टी में शामिल होने की घोषणा कर दी है। नवीन पिलानिया ने बसपा ज्वाइन करने के बाद कहा कि उन्होंने राष्ट्रीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को अपना इस्तीफा भेज दिया है। वो शुरू से ही तीसरे मोर्चे का हिमायती रहा है, इसलिए उन्होंने आज बसपा ज्वाइन की है। जनता ने उन्हें कांग्रेस भाजपा की गोदी में जाकर बैठने के लिए नहीं चुना था। उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय जनता पार्टी में रहकर बहुत कुछ करने की गुंजाइश नहीं थी। जितने भी छोटे छोटे दल बनकर उभरते हैं, उससे तीसरा मोर्चा को नुकसान होता है, इसलिए दूसरे दलों को भी बहुजन समाज पार्टी के साथ आ जाना चाहिए। उल्लेखनीय है कि विधानसभा चुनाव के लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू होने के साथ ही प्रदेश में सियासी पारा भी गर्माता जा रहा है। दल बदल की राजनीति चरम पर है। प्रदेश में पिछले चुनाव में मैदान में आई राष्ट्रीय जनतांत्रिक पार्टी के एकमात्र विधायक नवीन पिलानिया अपने दल को छोड़कर आए और बसपा ज्वाइन कर ली है।